सब्सक्राइब आपका आज के इस प्रॉपर्टी रिवी वीडियो में आज हम आप सभी के लिए लेके आए एक बड़िया निव लॉंच प्रॉजेक्ट पुने के क्योड़े लोकेशन से जहां पे प्रीमियम फिटिंग्स वाले टू बीएच के एंड ट्री बीएच के पर यह प्रोजेक्ट डेवलप किया जा रहा है जिसमें आपको चार हायराइज टावर्स देखने को मिल जाते हैं दो टावर अल्रेडी डिलिवर्ड एंड जहां पर लोग अल्रेडी रहते हैं थर्ड टावर अभी ओपन कर लिया है विकिंग के इस आप से इस पर्टिबिल को देखने को नहीं मिलता है प्रोजेक्ट सेक्ट इसका पॉची सफेटेशन आपको मिल जाता है एफ्ले पड़ेशन के बारे में समझ लेते हैं यह प्रोजेक्ट कीवड़े लोकेशन में डेवलाप किया जा रहा है पूने मुंबई से वेल कनेक्ट यह प्रोजेक्ट को द आपको देखने को मिल जाता है बिल्कुल में रोट टच प्रोपटी आपको देखने को मिल जाते हैं इसी वज़ेसे इंजे वाड़ी आईटी पार्क के काफी सारे एंप्लोई ने यहां पर प्रिविएस वाले फेस्मेट जो है घर खरीदे हुए है और इस पर्टुक्लर विस प्रिविएस के अधिन त्री प्रिविएस के बाद आपको सब्सक्राइब आपको बिल्कुल्ण ने किशुटर दीन पार्क को देखने को प्रिविएस प्राइब बाद जाएगी चलिए वेकल से ब्रूट प्रटूर लेते हैं वीडियो में अगे बढ़ने से बहें मेरी सब आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेगे चले पुछी सेंपल फ्लैट का टूट करते हैं 940 स्कूर फिट कार्पेट यह त्री बिच के सेंपल यहां पर रेडिया आप जैसे फ्लैट के पास में आओगे आपको वन टेच कंपनी का वीडियो दोर फॉन कुछ इस तरी 18 x 11 साइज का लिविंग कम डाइनिंग एरिया यहां पर देखने को मिल जाता है बड़े अच्छे तरीके से आप यहां पर फॉनिट की अरेमेंट कर सकते हैं एक बार आप नीचे टाइस देख लिए इसी तरीके की ग्रैंड साइज डिजाइनर टाइस आपको एंटायर फ्ल जो एंट रख सकते हैं उससाप से आपकी सोफा की प्लेस्मेंट हो जाएगी बीच में आप सेंटर टेबल रख सकते हो एंट आपका वाल मांटेड बड़ा सा टीव इनिट इंस्टाल कर सकते हो उससाप से आपको पॉंट्स डेवलोपर्स ने करके दी हुए एंड कि टो मेश भी इंस्टॉल करके डेवलोपस दे देते हैं अच्छे साइज की आपको यह आपे बालकनी मिल जाती है 10 x 7.8 साइज की आपको बालकनी लिविंग के साथ मिल जाती है कुछ इस तरीके का रेलिंग का आरेमिंट आपको बालकनी के साथ दिया जाएगा नीचे आप अपको बालकनी प्रूज कृष्च ने दिया ऑई युटनल लेक्ति लायके आपके बालकनी इतने भाडनी की लगाना चाहो फेस्टिवल सिसन में कर सकते हो प्लस बालकनी अतनी बड़ी है कि आप बड़े आरामसे बाहर बैटके वर्फ प्रोम भी कर और सकते हो इतनी spacious balcony मिल जाते हैं, properly covered आपको balcony यहाँ पर मिल जाते हैं, multiple तरीके से आप इस particular balcony को use कर सकते हैं, जैसे भी आपकी family की रीड है, उसे साप से आप इस particular balcony को use कर सकते हैं, आई अब next part of the flat को check करते हैं, आज आई अब बढ़ते हैं, next part of the flat की तरफ, living room से हम जैसे आगे बढ़ेंगे, इ spacious kitchen area, आइए से quickly check करते हैं, 13 by 8 size का आपको spacious spacious kitchen areas यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, एक side पर आपको मिल जाता है cooking platform, और एक side पर आपको मिल जाता है chopping platform, इस तरीके से developers आपको arrangement यहाँ पर करके दे देते हैं, अब बढ़े अच्छे तरीके से नीचे modular kitchen trolley's की arrangement कर सकते हैं, और इस तरफ आपको inlet, outlet के साथ, electric switchboard के साथ, washing machine रखने के लिए dedicated space यहाँ पर मिल जाती है, उसके उपर आपको बड़ी सी window दी जाएगी, जहासे proper ventilation आपको आता रहेगा, यहाँ आपका chopping platform आगे नीचे आप अच्छे तरीक से storage space क्रेट कर सकते हो, उबर भी आप overhead cabinets यहाँ प आपको arrangement करनें, तो वो भी आप यहाँ पर properly कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको point developers ने दिया होए, multiple switchboards यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, तो आपका mixer oven grinder आप इस particular platform पर यूज कर सकते हैं, यह जो space है, यहाँ पर बड़े size का double door का fridge unit रखने के लिए properly space मिल जाते हैं, उसके यह जाता है आपका common washroom, जिसमें आपको basin देख लिए बाहर की तरफ आपको place देखने को मिल जाता है, ताकि आप जब भी खाना खाने बेठे या खाना खाने के बाद आपको जब भी hand wash की ज़रुवत पड़े, तो आप इस particular basin space को यूज कर पाए, उससाब से आपको developers ने दि आइज दे जाएंगे, and CPWare Sanituary आपको American Standard and Growhay Company के premium fittings के यहापे Secure Sanituary इंस्टॉल करके developers दे देते हैं, आइए बेडरूम को चेक करेंगे, इस तरफ आगे हम पहले बढ़ेंगे, kids bedroom की तरफ, आज एमें आपको quickly इस तरफ, जो है, first bedroom आपको जो मिल जाता है, यह आपका kids bedroom आ सकते हो, plus ventilation के लिए आप देख लीजे, काफी बड़ी सी window आपको यहापे मिल जाते है, noise cancellation वाले यह windows मिल जाते है, प्लस mosquito mesh भी यहापे developers इंस्टॉल करके दे बाहर की तरफ आपको grill भी इंस्टॉल करके developers ने दे विए, आइए बेकिक करके बाकी के दोनों bedroom को चेक करेंगे, आज यही है, इस तरफ आपको मिल जाता है master bedroom और इस तरफ मिल जाता है parents bedroom, आइए पहले parents bedroom को चेक करते है, 10.6 by 10 size का एक decent size का आपको अगेन यहापे parents bedroom की हिसाप से bedroom मिल जाते है, जिसके साथ attached to washroom आपको मिल जाता है, यहाप एगर मैं arrangement की बात करूँ, तो एक अच्छे size का आप bed organize कर सकते हो, दोनों side पे आप side tables properly रख सकते हो, सामनी की तरफ आपको enough space मिल जाती है, जहाप बड़ा असा wardrobe इन्स्टाल कर सकते हो, उससाप से आपको यहापे space मिल जाती है, और इस तरफ आप देख लीजे, एक अच्छे size की window आपको मिल जाती है, तो यहाँ से आपको काफी अच्छे तरीके से यहापे दिया जाता है, यहाँ जाता है आपका bathing area, इस तरफ wall mounted comode area, और यहाँ जाता है आपका basin area, आगे की तरफ बढ़ेंगे, हम आप भी चेक करेंगे master bedroom को आजाए, इस तरफ हम आगे जैसे आगे बढ़ते हैं, यहाँ जाता है आपका master bedroom, 12 by 10 size आपको यह master bedroom यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिसके साथ attached balcony भी मिलती है, and attached master washroom भी आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप देख लिए अच्छे ventilation आने के लिए बड़ी सी विंडोस की आरेमिन भी दी जाती है, आपको mosquito mesh भी यहाँ पर developers ने दिया हुआ है, अच इस तरफ attached washroom जो आपको मिल जाता है, आपको मिल जाता है, आज यह आप जैसे अंदर आजाते हो, आपको मिल जाता है, यहाँ पर basin एरिया, wall mounted covered area, और यह आजाता है आपका bathing एरिया, अगर यहाँ पर भी designer color community tiles आप नोटिस के रहें, काफी अच्छे fitting वाले आपको यहाँ आ इस तरफ आपको मिल जाता है, इस तरफ आपको मिल जाता है, attached balcony आजए, master bedroom के साथ जो balcony आपको मिल जाती है, 12 by 5 size की अच्छे size की balcony आपको master bedroom के साथ attached मिल जाती है, एक बार आप नीचे ties देख लिए, अगर यह भी wouldn't look like anti-skid tiles आपको दी जाती है, and properly covered आपको balconies मिल जाती है, तो privacy की साब से भी आपको काफी अच्छे है, अच्छे तरीके से balconies यहाँ पे दी हुई है, and railing आपको कुछ इस तरीके के railing की arrangement आपको यहाँ पे developers दी हुई है, आई अब बढ़ेंगे living dining area की तरफ आ जाए, तो कुछ इस तरीके का आप देख लिए, 940 square feet carpet area का 3-bit sample flat अभी के लिए ज़रूरा है, हमारी property consulting services absolutely free of cost है, तो आप हमें बेफिकर हो के contact कर सकते हैं, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, next property review video में, for more videos from hallroomkitchen.com आप in buttons पे click जरूर करें, अगर आप पूले waste में property डून रहे हैं, तो आप हमें contact जरूर करें, हम आपको आपकी requirement के according best से best property, कम से कम time में and best से best price point पर दिलवाएंगे, यह हमारी commitment है,